Welcome back to clean news MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में बताना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही हमारे Facebook Page को भी फॉलो करें। Facebook Page का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। स्वामी विवेकानंद जयंती पर मध्य प्रदेश में मनाया जाएगा रोजगार दिवस। एक दिन में तीन लाख ऋण प्रकरण होंगे स्वीकृत। प्रदेश में स्वामी विवेकानंद जयंती पर 12 जनवरी को रोजगार दिवस मनाया जाएगा। इस एक दिन में तीन लाख लोगों के ऋण प्रकरण की स्वीकृति पत्र दिए जाएंगे। रोजगार उपलब्ध कराने की दिशा में ये बड़ा कदम होगा। मुख्यमंत्री, मंत्री और अन्य जनप्रतिनिधि इन कार्यक्रमों में उपस्थित रहेंगे। रोजगार देने के लिए इस तरह के आयोजन प्रतिमाह किए जाएंगे। ये जानकारी मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने मंगलवार को कैबिनेट बैठक से पहले मंत्रियों के संबोधन में कही। मध्य प्रदेश में ऑफलाइन कक्षाओं में पसरा सूनापन, ऑनलाइन क्लास अटेंड कर रहे विद्यार्थी। मध्य प्रदेश में एक बार फिर से कोरोना मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। मध्य प्रदेश में 24 घंटे के अंदर 308 नए कोरोना पॉजिटिव मरीज मिले। अब प्रदेश में कोरोना के कुल एक्टिव केसेस की संख्या एक हजार उनतीस पहुंच गई। मध्य प्रदेश के सरकारी और निजी स्कूल्स में ऑनलाइन और ऑफलाइन मोड में क्लास लगाई जा रही है। प्रदेश में कोरोना केस बढ़ते ही अभिभावक अपने बच्चों को स्कूल भेजने से हिचकिचा रहे हैं। अतः ऑनलाइन क्लास में बच्चों की संख्या पुनः बढ़ गई। जिस तरह से प्रदेश में कोरोना के केस बढ़ रहे हैं, उससे एक बार फिर से ऑफलाइन ली जाने वाली परीक्षाओं को लेकर भी असमंजस की स्थिति पैदा हो गई है। इंदौर में सिग्नल तोड़कर भागने वालों को पीछा कर पकड़ेगी पुलिस। अब शहर में ट्रैफिक रेड सिग्नल तोड़कर भागने वाले वाहन चालकों की खैर नहीं, पुलिस पीछा कर उन्हें पकड़ेगी। अभी तक रेड सिग्नल में पुलिस के सामने निकलने वालों को पकड़ने के लिए बंगाली और रोबोट चौराहे पर तैनात अमले को खबर देनी होती थी, लेकिन अब तक नियम तोड़ने वाले भाग निकलते थे। ट्रैफिक डीसीपी महेश चंद्र जैन ने सिग्नल तोड़ने वालों का पीछा करने की आजादी दी। उन्होंने कमान संभालते ही रेड सिग्नल पार करने वालों को सबक सिखाने की तैयारी की है। मास्क ना पहनना पड़ेगा भारी, आज बुधवार से सौ नहीं लगेगा दो सौ रुपए का जुर्माना। राजधानी में कोरोना संक्रमण की तीसरी लहर की आधिकारिक घोषणा मंगलवार को हुई। इसके चलते शहर में मास्क न पहनने वालों पर अब जिला प्रशासन, नगर निगम और पुलिस सख्ती से पेश आएगी। अब तक मास्क न पहनने पर सौ रुपए का जुर्माना लगता था, लेकिन अब दो सौ रुपए का जुर्माना लगाया जाएगा। ग्वालियर में कचरे की मात्रा पर लगेगा गार्बेज टैक्स। स्वच्छ सर्वेक्षण में गार्बेज टैक्स के अंक निर्धारित किए गए हैं। इस कारण अब शहर के सभी घरों प्रतिष्ठानों पर गार्बेज टैक्स अनिवार्य रूप से लगेगा। गार्बेज टैक्स वसूलने के लिए नई योजना तैयार की जा रही है। इस योजना के तहत गार्बेज टैक्स संपत्ति के आधार पर नहीं, कचरे की मात्रा के आधार पर लिया जाएगा। स्वच्छ सर्वेक्षण में नियम है कि पिछहत्तर प्रतिशत घर, व्यावसायिक प्रतिष्ठानों आदि से गार्बेज टैक्स लिया जाए। गार्बेज टैक्स को वसूलने के लिए नगर निगम ने संपत्ति कर में संशोधन किया था।
समाधान योजना अब इकतीस जनवरी तक लिए जाएँगे आवेदन। राज्य शासन ने समाधान योजना की अवधि को बढ़ा दिया है। पहले आवेदन लेने की अंतिम अवधि 15 दिसंबर 2021 थी, लेकिन अब अवधि बढ़ाए जाने के बाद योजना के तहत 31 जनवरी तक आवेदन लिए जाएँगे। राज्य सरकार ने कोरोना महामारी को ध्यान में रखते हुए एक किलोवाट तक के घरेलू बिजली उपभोक्ताओं की स्थगित की गई राशि के भुगतान में उपभोक्ताओं को राहत देने के लिए ये योजना लागू की थी। योजना के तहत 31 अगस्त 2020 तक की मूल बकाया राशि और अधिभार की पहले से स्थगित राशि के भुगतान में राहत दी गई थी। कैंसर पीड़ितों को मिलेगा फ़ायदा, अब लीनियर एक्सेलरेटर तकनीक से होगा इलाज। प्रदेश सरकार ने कैंसर के मरीजों को बड़ी राहत देते हुए राज्य के मेडिकल कॉलेजेस में कैंसर मरीजों को मिलेगी नई सुविधा देने जा रही है। अब प्रदेश मेडिकल कॉलेज के अस्पतालों में कैंसर के मरीजों का इलाज लीनियर एक्सीलरेटर तकनीक से किया जाएगा। शिवराज कैबिनेट में इसकी मंजूरी दे दी गई है। अब यातायात नियम तोड़ने पर एएसआई और हेड कांस्टेबल नहीं काट सकेंगे चालान। शहर की ट्रैफ़िक व्यवस्था सुधारने के लिए नई व्यवस्था की गई। अब एएसआई और हेड कांस्टेबल यातायात नियमों के उल्लंघन पर चालान नहीं काट सकेंगे। इन्हें ट्रैफ़िक व्यवस्था सुधारने में जुटने के निर्देश दिए गए। ट्रैफ़िक डीसीपी महेश चंद्र जैन ने ये व्यवस्था की है। अब एएसआई व हेड कांस्टेबल भी चालान बनाते दिखते थे। डीसीपी जैन ने सभी एएसआई व हेड कांस्टेबल से चालान के रसीद कट्टे ऑफ़िस में जमा करवा लिए हैं। इनसे कहा गया है कि वे चौराहों पर यातायात व्यवस्था सुधारने की दिशा में काम करें। नए रूप में लागू होगी ये योजना, गरीब श्रमिकों को मिलेगा आर्थिक लाभ। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान द्वारा लगातार विभागों की समीक्षा बैठक की जा रही है। इस दौरान विभागों को अधूरे काम को पूर्ण करने के निर्देश के अलावा कार्य में लापरवाही बरतने वाले अधिकारी कर्मचारियों को सख्त निर्देश दिए जा रहे हैं। ऐसे भी संबल योजना को लेकर सीएम शिवराज ने बड़ी घोषणा की। दरअसल मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि मुख्यमंत्री जन कल्याण संबल योजना गरीबों के कल्याण के लिए लागू की गई थी। मध्य प्रदेश पंचायत चुनाव के निरस्त होने के बाद शिवराज सरकार का बड़ा फैसला, आदेश जारी। मध्य प्रदेश पंचायत चुनाव के निरस्त होने के बाद शिवराज सरकार ने एक और बड़ा फैसला लिया। इसके तहत अब पंचायतों में काम नहीं रुकेंगे और ग्राम पंचायतों में बैंक खाते का संचालन पंचायत सचिव और सरपंच के संयुक्त हस्ताक्षर से किया जाएगा। इस संबंध में पंचायत और ग्रामीण विकास विभाग ने आदेश जारी कर दिया है। राज्य चुनाव आयोग के द्वारा मध्य प्रदेश पंचायत चुनाव को निरस्त किए जाने के बाद मध्य प्रदेश के पंचायत और ग्रामीण विकास विभाग ने पंचायतों के संचालन को लेकर बड़ा फैसला किया है। कर्मचारी राज्य बीमा निगम को चाहिए 1120 मेडिकल ऑफिसर। सरकारी नौकरी करने की इच्छा रखने वालों के लिए खबर महत्वपूर्ण है। कर्मचारी राज्य बीमा निगम ने इंश्योरेंस मेडिकल ऑफिसर की 1120 पदों पर भर्ती निकाली है। आवेदन करने की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। आवेदन करने की अंतिम तारीख 31 जनवरी है। यदि आप आवेदन करना चाहते हैं तो कर्मचारी राज्य बीमा निगम की अधिकृत वेबसाइट esic.nic.in पर विज़िट कर सकते हैं। कर्मचारी राज्य बीमा निगम ने 1120 पदों के लिए भर्ती निकाली है।
अब नजदीक के स्टेशन से ले सकेंगे समूह में रेल यात्रा की अनुमति। अब शादी समारोह, पारिवारिक कार्यक्रमों और विशेष मौकों पर समूह में रेल यात्रा करनी हो तो नजदीक के रेलवे स्टेशन से अनुमति मिल जाएगी। इसके लिए डीआरएम कार्यालय के चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे। रेलवे ने समूह आरक्षण संबंधित नियमों में बदलाव कर दिए हैं। पंद्रह से तीस यात्रियों को समूह आरक्षण की अनुमति मुख्य आरक्षण पर्यवेक्षक, स्टेशन प्रबंधक अनुभागीय सीसीआई के द्वारा दी जाएगी। उज्जैन में शिप्रा के 19 किलोमीटर ग्रीन बेल्ट क्षेत्र में बनेगा साइकिल ट्रैक, योग ध्यान केंद्र। मोक्षदायिनी शिप्रा नदी के शुद्धिकरण, संरक्षण, संवर्धन के लिए प्रशासन, नगर निगम और स्मार्ट सिटी कंपनी ने सशक्त प्रयास शुरू किया है। शिप्रा में कान का गंदा पानी मिलने से रोकने को कच्चे बाँध की परियोजना आकार ले चुकी है और अब शिप्रा के 18 घाटों वाले 19 किलोमीटर लंबे ग्रीन बेल्ट एरिया में साइकिल ट्रैक, तितली पार्क, ऊष्मायन केंद्र, कैंपिंग साइट, वॉच टावर और योग ध्यान केंद्र बनाए जाने की योजना है। सीएम शिवराज बोले, आर्थिक गतिविधियों पर अंकुश नहीं लगाएँगे, पर लापरवाही भी बर्दाश्त नहीं करेंगे। प्रदेश में कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए सभी उपाय किए जाएँगे, पर आर्थिक गतिविधियों पर कोई अंकुश नहीं रहेगा। गरीब व्यक्ति को रोजी रोटी के लिए परेशान न होना पड़े और सभी वर्गों की जीविका के काम पर कोई संकट खड़ा न हो, इसका भी ध्यान रखा जाए। स्कूल्स में पचास प्रतिशत क्षमता से उपस्थिति की व्यवस्था कायम रहेगी। सभी मंत्री गृह और प्रभार के जिलों में अस्पतालों में बिस्तर, ऑक्सीजन प्लांट, सिटी स्कैन, दवा सहित अन्य उपकरणों की उपलब्धता का जायजा लें। सतपुड़ा टाइगर रिजर्व से हटाए जाएँगे तीन गाँव, मिली अनुमति। सतपुड़ा टाइगर रिजर्व होशंगाबाद से तीन गाँव मल्लूपुरा, खामदा, झालई सहित सपुलई के 200 परिवारों को विस्थापित किया जाएगा। केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने गाँव के विस्थापन की अनुमति दे दी है। इन गाँवों में 1000 से ज्यादा परिवार निवास करते हैं। इन परिवारों के लिए बैतूल, होशंगाबाद और नरसिंहपुर जिलों में भूमि की तलाश की जा रही है। बाघों के संरक्षण और सुरक्षा के मद्देनजर सतपुड़ा टाइगर रिजर्व से इसी साल चार गाँवों के बाशिंदों को दूसरी जगह शिफ्ट कर दिया जाएगा। कैट परिणाम में 90 से निन्यानवे परसेंटाइल के बीच 24 से ज्यादा विद्यार्थी। भारतीय प्रबंध संस्था में प्रवेश के लिए होने वाली कॉमन एडमिशन टेस्ट कैट के परिणाम में इंदौर के कई विद्यार्थियों को बेहतर परसेंटाइल प्राप्त हुए। 90 से निन्यानवे परसेंटाइल के बीच शहर से 24 से ज्यादा विद्यार्थी रहे हैं। परीक्षा के विशेषज्ञ अजय बंसल का कहना है कि एक सप्ताह में टॉप आईआईएम से विद्यार्थियों को बुलावा आ जाएगा। इसके बाद आईआईएम टेस्ट और इंटरव्यू लेंगे। कोरोना महामारी के कारण पिछले वर्षों में ऑनलाइन माध्यम से चयन की प्रक्रिया हो रही थी। इस बार भी उम्मीद जताई जा रही है कि ऑनलाइन माध्यम से ही टेस्ट और इंटरव्यू लिए जाएँगे। शिवराज सरकार ने कमलनाथ सरकार का एक और फैसला पलटा, आनंद विभाग का पुनर्गठन। शिवराज सरकार मंगलवार को कमलनाथ सरकार का निर्णय एक बार फिर से पलट दिया है। कांग्रेस सरकार ने आनंद विभाग की जगह अध्यात्म विभाग बनाया था। इसमें धार्मिक न्यास और धर्मस्व विभाग को भी समाहित कर दिया गया था। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट बैठक में फिर से आनंद विभाग का गठन करने का निर्णय लिया। साथ ही अध्यात्म विभाग का नाम बदलकर फिर से धार्मिक न्यास और धर्मस्व विभाग करने के प्रस्ताव को स्वीकृति दी है।
फिनो पेमेंट्स बैंक के ग्राहकों को मिली बड़ी खुशखबरी, आरबीआई से मिली ये मंजूरी। फिनो पेमेंट्स बैंक के ग्राहकों के खाते में अब विदेश से भेजी गई रकम भी जमा हो सकेगी। भारतीय रिजर्व बैंक की तरफ से इस भुगतान बैंक को अंतर्राष्ट्रीय धन अंतरण सेवा की मंजूरी देने के बाद इसका रास्ता साफ हो गया है। फिनो बैंक ने एक बयान में कहा कि धन अंतरण सेवा योजना के तहत आरबीआई ने उसे विदेश से प्रेषित राशि स्वीकार करने की मंजूरी दी। इसके बाद बैंक किसी विदेशी वित्तीय संस्थान के सहयोग में सीमा पार धन अंतरण गतिविधियां कर पाएगा। न होगी बैटरी, न करना पड़ेगा चार्ज, भारत का पहला बिना बैटरी वाला ई स्कूटर। इस महीने की शुरुआत में बेंगलुरु स्थित इलेक्ट्रिक मोबिलिटी स्टार्टअप बाउंस ने अपना पहला electric scooter Bounce Infinity E one launch किया है। ये भारत का पहला ऐसा ई स्कूटर है जो बिना बैटरी के आ रहा है और इसे चार्ज करने की भी जरूरत नहीं। बाउंस ने इस ई स्कूटर को बैटरी एज अ सर्विस विकल्प के साथ पेश किया है। इसे पैंतालीस हजार निन्यानवे रुपए में खरीदा जा सकता है। ग्राहक केवल चार सौ निन्यानवे रुपए की शुरुआती पेमेंट कर इसे प्री बुक कर सकते हैं। संशोधित रिजल्ट जारी, टायर टू परीक्षा पर आई बड़ी अपडेट। कर्मचारी चयन आयोग द्वारा एसएससी सीएचएसएल 2020-21 परीक्षा परिणाम की राह देख रहे उम्मीदवारों का इंतजार अब खत्म हो गया। दरअसल एसएससी द्वारा सीएचएसएल 2021-22 टायर वन परीक्षा का परिणाम घोषित कर दिया गया। इसके साथ ही अब सफल हुए उम्मीदवार टायर टू परीक्षा के लिए पात्र हो जाएंगे। नई अधिसूचना के मुताबिक डेढ़ सौ से अधिक उम्मीदवारों के लिए टायर वन संशोधित परीक्षा परिणाम जारी कर दिया गया है। वहीं जो अभ्यर्थी इस परीक्षा में शामिल हुए, आधिकारिक वेबसाइट पर संशोधित परीक्षा परिणाम और न्यू कट ऑफ लिस्ट की जांच कर सकेंगे। अब सिर्फ एक घंटे में होगा शवदाह, गैस से अंत्येष्टि की मिलेगी सुविधा। कोठी बाजार स्थित मोक्षधाम में अब एक घंटे में ही शवदाह हो जाएगा। लकड़ी भीगी होने पर भी लोगों को परेशान नहीं होना पड़ेगा। दरअसल मोक्षधाम कोठी बाजार में नगरपालिका करीब इक्यावन लाख रुपए की लागत से एलपीजी गैस पर आधारित अंत्येष्टि सुविधा प्रारंभ करने जा रही है। नपा और कंपनी के अधिकारियों ने सोमवार मोक्षधाम का निरीक्षण किया। नगरपालिका के सब इंजीनियर नागेंद्र वादे और गुजरात से आए ठेकेदार सुबोध मोरे ने मोक्षधाम समिति के अध्यक्ष राकेश रक्कू शर्मा, अनिल सिंह ठाकुर, प्रमोद शर्मा, प्रमोद सोनी और विनोद बिनू तिवारी के साथ सोमवार दोपहर में स्थल का निरीक्षण किया। दसवीं बारहवीं पास के लिए बंपर भर्ती, चौदह जनवरी लास्ट डेट। दसवीं बारहवीं पास युवाओं के लिए सरकारी नौकरी पाने का सुनहरा मौका है। रक्षा मंत्रालय के तहत भारतीय तटरक्षक बल ने तीन सौ बाईस पदों पर भर्ती निकाली। इसके लिए आवेदन की प्रक्रिया कल मंगलवार चार जनवरी दो हज़ार बाईस से शुरू हो गई और लास्ट डेट चौदह जनवरी दो हज़ार बाईस है। इच्छुक उम्मीदवार इंडियन कोस्ट गार्ड की वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। प्रधानमंत्री जनधन योजना के तहत मिल रहे एक दशमलव तीस लाख रुपए। प्रधानमंत्री जनधन योजना देश के लोगों को बैंक से जोड़ने के लिए शुरू की गई थी। इस योजना के तहत लाभार्थियों को कई तरह के वित्तीय लाभ दिए जाते हैं। प्रधानमंत्री जनधन योजना के तहत अकाउंट होल्डर को दो लाख बीमा देने के साथ ही कुल एक दशमलव तीस लाख रुपए का लाभ भी दिया जा रहा है। ये एक ऐसी योजना है जिसके तहत देश के गरीबों का खाता जीरो बैलेंस पर बैंक, पोस्ट ऑफिस और राष्ट्रीयकृत बैंकों खोला जा सकता है।
जून में खाली होंगी मध्य प्रदेश से राज्यसभा की तीन सीटें, भाजपा कांग्रेस को झेलना होगा ओबीसी का दबाव। मध्य प्रदेश से राज्यसभा सदस्य बने पूर्व केंद्रीय मंत्री एमजे अकबर, संपतिया उइके और कांग्रेस के विवेक कृष्ण तनखा का कार्यकाल 29 जून 2022 को खत्म हो रहा है। एमजे अकबर और विवेक तनखा 11 जून 2016 को राज्यसभा के लिए निर्वाचित हुए थे। वहीं संपतिया उइके का निर्वाचन 31 जुलाई 2017 को हुआ था। वे केंद्रीय मंत्री अनिल माधव दवे के निधन से खाली हुई सीट पर निर्वाचित हुई थीं। चुनाव होने तक मध्य प्रदेश की पंचायतों में प्रधान प्रशासकीय समिति करेगी काम। प्रदेश में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव निरस्त होने के बाद पंचायत एवं ग्रामीण विकास विभाग ने पंचायतों में कार्यों के संचालन के लिए प्रधान प्रशासकीय समिति की व्यवस्था लागू कर दी। जनपद और जिला पंचायत स्तर पर भी ये व्यवस्था रहेगी। इसमें संयुक्त हस्ताक्षर से बैंक खातों का संचालन किया जाएगा। प्रदेश में मार्च 2020 में ही बाईस पंचायतों में सरपंच और पंच का कार्यकाल पूरा हो चुका है। इसी तरह आठ सौ इकतालीस जिला और छह हजार सात सौ चौहत्तर जनपद पंचायत सदस्यों का कार्यकाल समाप्त हो गया है। हम रोज ऐसे ही न्यूज लाते रहेंगे। आपने अभी तक clean news MP को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कर लें। साथ ही बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि कोई लेटेस्ट अपडेट मिस ना हो।